अब ये कैपिटल टी एन क्या है? कैपिटल टी एन तो बेसिकली यहाँ पे आया है, तो ये तो स्मॉल टी एन का एनथ टर्म है, ठीक है। तो स्मॉल टी एन में क्या लिखा है, फाइव सेवन नाइनटीन, तो ये तो कैपिटल टी एन आ गया। स्मॉल टी एन क्या लिखा है, five plus seven plus nineteen plus and so on, इसका एनथ टर्म टी एन है, ठीक है। तो इसमें अब हमने क्या किया कि इसमें एन की वैल्यू रख के ये चेक किया कि मैच हो रहा है नहीं हो रहा है, ठीक है। तो जैसे इसमें एन की वैल्यू मैंने वन रखा तो फर्स्ट टर्म आना चाहिए, तो बट अगर इसमें एन की वैल्यू वन रखोगे तो यहाँ से तो वन आएगा और ये फाइव है तो मतलब नहीं मैच हुआ। कोई बात नहीं, आगे फिर चेक किया, दो रखा तो कितना रहेगा, दो रखने पे इसमें n is equal to two रखने पे कितना आएगा, two into two four plus three, sorry four into three twelve minus six plus one, तो वो कितना आ गया सेवन, तो ये मैच कर गया, ये ठीक है। फिर इसमें अगर n is equal to three रखा तो यहाँ से आ जाएगा twenty seven minus nine plus one, ठीक है। तो ये कितना हो गया, एटीन प्लस वन नाइनटीन हो गया, तो ये भी मैच कर गया। तो ऐसा हो सकता है जो हमने पहले बोला था ना कि ऐसा हो सकता है कि जो कैपिटल टी एन है उसमें एक दो टर्म मैच ना करें। तो जैसे इसमें पहला मैच नहीं किया but n is equal to two रखने पे ये मैच कर रहा है, फिर थ्री रखने पे ये मैच कर रहा है, तो इसके आगे सब मैच करता रहेगा, ठीक है। तो बेसिकली हमारा एम क्या है, हमारा एम है टी एन निकालना। तो वो टी एन कैसे निकाल सकते हैं, इसको सम करके। अब इसको सम कैसे कर सकते हैं, इसको सिग्मा के फॉर्म में लिखना चाहते हैं, तो जो सिग्मा वाली चीज़ है वो पहले पे तो वैलिड नहीं है बट दूसरे पे वैलिड है, तो कोई बात नहीं, हमने दूसरे से शुरू कर दिया, प्लस इसको ऐसे लिख दिया सिग्मा, ये ठीक है, ये हो गया three n square minus three n plus one, और ये हो गया n is equal to two से लेके एन तक, क्योंकि दो से मैच करना शुरू किया है तो यहाँ पे इसलिए टू से करना शुरू किया, पहले वाले टर्म को अलग छोड़, सही है। वैसे इस वाले एक्सप्रेशन में वन रखने पे कितना आ रहा है, इसमें n is equal to one रखने पे क्या आ रहा है, वैल्यू वन। तो हम इसको ऐसे भी कर सकते हैं कि इसको वन, यहाँ पे वन रखने से वैल्यू वन आ रहा है, तो हमने इसको क्या किया, इसको इसको लिख लिया फोर प्लस वन और वन को इसमें मिला दिया, ठीक है। मतलब ऐसे लिखा four plus sigma three n square minus three n plus one, और वो लिख दिया n is equal to one से लेके एन तक। ये क्या किया, टू से लेके एन तक तो पहले लिखा हुआ था, अब ये वन वाला टर्म एक्स्ट्रा आ गया, तो अगर इसमें वन रखूँगा ये ठीक है, तो उसको तो अलग निकाल दिया, बाकी टू से एन तक बच जाएगा, तो टू से एन तक तो ये आ गया। इसमें अगर मैंने वन रखा तो ये वैल्यू कितना हो जाएगा वन, तो वो वन और ये फोर मिलकर कितना हो जाएगा फाइव। ठीक है, ऐसे ही किया इफेक्ट। क्यों किया ऐसे? ताकि इस पर फॉर्मूला लग जाए, ये तो सिग्मा आर स्क्वायर वाला फॉर्मूला लगेगा, आर की जगह बस एन लिख रखा है दोनों जगह, तो this will be equals to four plus आगे जो है उस पर फॉर्मूला लगा दिया, जैसे थ्री एन स्क्वायर, मतलब ये तो आर की तरह देखो तुम, थ्री आर स्क्वायर का फॉर्मूला कितना होगा, थ्री इंटू आर स्क्वायर का हो जाएगा n, n plus one, two n plus one divided by six, फिर माइनस थ्री आर तो हो जाएगा n, n plus one by two, फिर लास्ट में बचा वन तो उसका लिए हो जाएगा एन। ठीक है, ये आ गया, तो थ्री टू हो जाएगा यहाँ से। ठीक है, I hope ठीक है। तो अब क्या किया, इसमें से और इसमें से four plus n into n plus one by two ये कॉमन आ जाएगा, तो यहाँ कितना बचा टू एन प्लस वन, यहाँ कितना बचा माइनस थ्री प्लस ये वाला एन अलग लिखा हुआ है, तो this is equals to four plus n into n plus one by two, और ये कितना हो जाएगा two n minus two plus n, तो ये टू ये टू ये टू कैंसिल, तो हो जाएगा four plus n into n plus one n minus one plus one plus n, या this is four plus n into n square minus one plus n, तो this will be four plus n cube. यहाँ से जो माइनस एन और प्लस एन आएगा वो कैंसिल हो गया, तो ये एन क्यूब आया, एन क्यूब प्लस फोर आ गया। अब ये क्या आया है, अच्छा बेसिकली एक बार दोबारा हम रिकैप करते हैं। क्या किया हमने कि एक सीरीज दे रखा था एस एन, ठीक है, उसमें हमने एक टर्म शिफ्ट किया, घटाया, ऐसा करने से टी एन आ गया। टी एन क्या है, एस एन के लिए एनथ टर्म है, तो मेरे को बेसिकली टी एन चाहिए एन के टर्म्स में। अगर टी एन मेरे को एन के टर्म्स में मिल गया तो उसका सिग्मा लेके एस एन आ जाएगा, ठीक है। बट टी एन हमें पहचान में नहीं आया, ठीक है, जो खुद एक सीरीज़ है, तो हमने फिर उस पर वही प्रोसीजर रिपीट कर दिया, एक टर्म शिफ्ट किया, घटा दिया। अब जो सीरीज़ आया ये ठीक है, वो पहचान में आ गया, और ऐसे करके कैपिटल टी एन मिल गया हमें। कैपिटल टी एन क्या है, स्मॉल टी एन का एनथ टर्म है, स्मॉल टी एन वाली सीरीज का एनथ टर्म है। तो कैपिटल टी एन को हमने सम किया, तो ये हम बेसिकली वही सम कर रहे थे, तो ये सम करके हमें क्या मिल गया, small T N. Small T N क्या है, वो एस एन का वो एस एन का क्या है? एनथ टर्म है। तो एनथ टर्म बोलने से पहले पहले फिर हमने ये चेक किया कि जो एस एन है, वो क्या है? वो है फाइव ट्वेल्व थर्टी वन ये ठीक है, ये है। तो हमने चेक किया कि मैच हो रहा है या नहीं हो रहा है। ये ठीक है। एस एन क्या था? Five plus twelve plus thirty one plus ऐसे आ रहा था। ये ठीक है एन टर्म्स तक। और हमारे लिए जो इसका एन टर्म है, ये ठीक है, वही स्मॉल टी एन है। तो एन टर्म्स तक। और हमारे जो टी एन निकल के आया, वो कितना निकल के आया? एन क्यूब प्लस फोर अब हमने ये चेक किया कि ये मैच हो रहा है या नहीं हो रहा है, क्योंकि इससे पहले वाले केस में क्या हो रहा था कि पहले टर्म के लिए मैच ही नहीं हो रहा था। तो इसलिए हमने मैच किया। अगर इसमें एन की जगह हमने वन रखा तो फाइव आ जाएगा तो ये मैच हो रहा है। एन की जगह इसमें अगर हमने टू रखा तो ये एट प्लस फोर ट्वेल्व आ जाएगा, वो भी मैच हो रहा है। ये ठीक है। एन की जगह हमने थ्री रखा तो ये कितना आ जाएगा? ट्वेंटी सेवन प्लस फोर कितना आ जाएगा? थर्टी वन, वो भी मैच हो रहा है। तो मतलब ये पहले टर्म से मैच हो रहा है। मतलब n is equal to one से ये मैच हो रहा है। तो फिर अच्छी बात है। अब हम एस एन को क्या लिख सकते हैं? Sigma n cube plus four n is equal to one से लेके एन तक। ठीक है, नंबर ऑफ़ टर्म्स एन है, इसलिए ये एन आया। अगर ये यहाँ पे एन और यहाँ पे दोनों जगह एन देखने में दिक्कत है तो ऐसे लिख लो r is equal to one से लेके एन तक आर क्यूब प्लस फोर मतलब टी आर को सम कर लिया। इसके लिए स्टैंडर्ड फॉर्मूला है। आर क्यूब का समेशन कितना होगा? N n plus one two n plus one sorry sorry cube है स्क्वायर नहीं है। हम्म, तो हो जाएगा n into n plus one by two का होल स्क्वायर हो जाएगा। प्लस फोर का सम क्या हो जाएगा? फोर तो के की तरह काम करेगा तो उसका सम तो एन के आता है तो यहाँ पे फोर एन आ जाएगा। ठीक है। अब एक बार हमने क्वेश्चन में जाके देख लिया कि हमसे पूछा क्या था वैसे। ठीक है एन टर्म्स का समेशन ही पूछा था। ये ठीक है तो बस फिर जो निकल के आ गया वही आंसर आ गया। एन टर्म्स का समेशन पूछा था वही आ गया तो यही आंसर है, यही रिक्वायर्ड आंसर होगा। ठीक है तो हमने जो इस जिसमें sigma r sigma r square जैसे फॉर्मूले यूज हो रहे हैं उसमें हमने बोला कि दो तरह के क्वेश्चन आएँगे। एक तो अगर वो टर्म्स को इस फॉर्म में लिखे कि हमें डायरेक्टली ऑब्जर्वेशन से ही पैटर्न पता लग जाए, उसी से पता लग जाए कि आर एच टर्म क्या होना चाहिए। जैसे हमने इससे पहले जो क्वेश्चन किए थे one into two into three plus two into three into five ऐसे करके लिखा, तो उसमें तो हमने पैटर्न देख लिया क्या पैटर्न आ रहा है, उसके हिसाब से हमने डायरेक्टली आर एच टर्म लिख लिया। ठीक है, दूसरा इस टाइप का क्वेश्चन हो गया। इस टाइप के क्वेश्चन में उसने क्या किया कि जो one into two into three था उसको अलग अलग लिखने के बजाय मल्टीप्लाई करके लिख दिया, सिक्स लिख दिया, फिर two into three into five जो था उसको मिला के थर्टी लिख दिया। तो ऐसा लिखने से हमारे ऑब्जर्वेशन वाली जो कैपेबिलिटी थी वो ख़त्म हो गई, अब हम ऑब्जर्व नहीं कर पाएँगे। तो अब क्या किया, उसके लिए हमने बताया कि एस एन लिखो, एक टर्म शिफ्ट करो, घटा दिया, वहाँ से टी एन निकलेगा एक सीरीज़ के फॉर्म में। अगर वो सीरीज़ आइडेंटिफाई हो गया तो तो वहीं से टी एन आ गया, फिर टी एन को सम कर लिया तो एस एन आ गया। अगर वो सीरीज़ आइडेंटिफाई नहीं हुआ तो फिर ये एक सेम क्वेश्चन हो गया या सिमिलर क्वेश्चन हो गया, तो इस पर वही प्रोसीजर रिपीट किया। अब जो स्मॉल टी एन आ गया उसके एन ए टर्म को हमने कैपिटल टी एन बोल दिया, फिर एक टर्म शिफ्ट किया, घटा दिया, एंड सो ऑन। ठीक है, जो अभी हम कर रहे थे। वैसे इसका एक डायरेक्टली फॉर्मूला भी एग्जिस्ट करता है, तो वो अभी हम आगे पढ़ाएँगे, बट अभी ये प्रोसीजर तो समझ में आना चाहिए। ठीक है।